आप लोग रिसर्च करिए, इन पर लिखिए और नए इतिहास की शुरुआत करिए। नया इतिहास आएगा, जो असत्य है वो अपने आप चला जाएगा। हमारे इतिहास को तोड़ मरोड़ कर लिखा गया है।
हिस्ट्री को जब आप डिस्टार्ट करके गलत तरीके से पेश करेंगे तो उसका एक गलत मैसेज जाता है, उसका एक गलत पैगाम जाता है और लोगों के दिलों में नफ़रत पैदा होती है। कुछ तो प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस का ख्याल रखिए, आपसे पहले भी प्राइम मिनिस्टर हुए हैं, एक बार दो बार कितनी बार हो गए, कभी जाते थे कभी जाए इस तरह के चुनाव में जाते नहीं थे, समझा आपने?
नहीं कोई कोई प्राइम मिनिस्टर इवन अटल बिहारी वाजपेयी नहीं जाते थे।
ये तो मुस्तकिल पचासों मीटिंग कर रहे हैं, पचासों मीटिंग कर रहे हैं जैसे कोई नुक्कड़ लीडर करता है।
अटल बिहारी वाजपेयी भी नहीं जाते। जी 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 जी।
तो जब आप ये बताएंगे कि औरंगज़ेब का सिपह सालार जो है वो राजा जय सिंह था <laughs> और राजा जसवंत सिंह था, मतलब उस तरह के उसके सिपह सालार थे जो उसकी तरफ से लड़ते थे। पॉलिटिकल और ज़ाहिर चीज़ दाव पेच में इनके पास सिर्फ कम्युनल टेंशन फैलाना ही और कम्युनल हेट्रेड फैलाना ही इनका काम है। तो ये सब बताइए कि भाई राजपाट के झगड़े थे, इसमें ना कोई हिंदू था, ना कोई मुसलमान था, ना कोई भाई था, ना भतीजा था, ना इसमें बाप था, ना बेटा था। प्राइम मिनिस्टर को चाहिए कि अपने ऑफिस की डिग्निटी को मेंटेन करें। मैं इतना ही कहूँगा, हिस्ट्री को सही ढंग से पढ़ाया जाए ताकि मुनाफरत का कारोबार ख़त्म हो, मगर कारोबार तो खुद करना चाहते हैं।
दोस्तों आदाब अर्ज़ है, मैं अनीस अहमद खान hind voice से आपसे मुखातिब हूँ। मेरे साथ है Zk फैजान साहब। खैर मकदम है फैजान साहब आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया अपने साथ।
आजकल एक अजीब सा माहौल चल रहा है कि हिस्ट्री के ऊपर भी ये कहा जा रहा है, उसको भी ये कहा है, अभी अमित शाह जी ने आज ही कहीं पे भाषण देते हुए कहा कि इतिहास लिखिए, सही इतिहास लिखिए, जो लोग इतिहास लिखेंगे तो उसको जो पुराने इतिहास को तोड़ते हुए उसको हम मदद करेंगे।
हाँ, कल कहा है उन्होंने जी
इस तरीके से चल रहा है। आसाम में भी एक दिवस मनाया जा रहा है, उसमें भी ये है कि 600 साल तक मुगलों को आसाम के अंदर घुसने नहीं दिया, जो कि हिस्ट्री के हिसाब से गलत है, उसके बारे में तो काफ़ी लंबी चौड़ी बात हो सकती है।
जी।
इस तरीके से सब जगह चल रहा है। यूनिफॉर्म सिविल कोड का तो आप देख ही रहे हैं, यहाँ पर लागू कर दिया गया कई कई जगह पे उसके ऊपर। और अभी हो रहा कि जहाँ जहाँ वहाँ भी गुजरात में भी ये हो गया कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू होगा, जबकि फैजान साहब आप जानते हैं, आप तो advocate हैं, कि खुद जुडिशरी की जो आपकी सबसे बड़ी संस्था होती है जिसमें सब चीज़ें हैं, तो उन्होंने मना कर दिया कि ऐसा हो ही नहीं सकता भारत में, क्योंकि इतने यूनिटी इन डाइवर्सिटी है यहाँ पे, ये चीज़ लागू हो ही नहीं सकती, लेकिन तब भी लगे हुए हैं और इलेक्शन के टाइम पे ही है।
नहीं देखिए अनीस साहब, ऐसा है कि नहीं नहीं कोई इलेक्शन क्या तो मुस्तकिल इलेक्शन भी चलते रहते हैं।
जी
अब तो इलेक्शन कभी एक जगह बार तो होता नहीं है, वो पूरे साल पाँच साल तक होता रहता है, फिर पार्लियामेंट के इलेक्शन आ जाता है, तो इलेक्शन चलते रहते हैं।
नहीं नहीं जी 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 जी
और इनका जो दाव पेच है पॉलिटिकल और ज़ाहिर चीज़ दाव पेच में इनके पास सिर्फ कम्युनल टेंशन फैलाना ही और कम्युनल हेट्रेड फैलाना ही इनका काम है, वो करते रहते हैं। तो अब वो नया नया लाते हैं, खिरत का नाम जुनू रख दिया, जुनू का खिरत, जो चाहे आपका हुस्न करिश्मा साज करे। तो अब जो जिस अभी आप कह रहे थे कि हिस्ट्री को रिराइट करने की बात, तो हिस्ट्री को रिराइट करने की बात तो बहुत दिनों से ही अपना कहते रहे हैं, लेकिन अब वो नया नया हाँ नई नई आती रहती है, नए नए उसको कहते रहते हैं।
लिख भी रहे हैं, कई जगह कई किताबें भी आ चुकी हैं।
अब वो अगर वो सावरकर के ताल्लुक़ से भी वीर सावरकर है कि <laughs> कौन सावरकर है उसके ऊपर करते रहते हैं, और लेटर के बारे में भी उस तरह की चीज़ें करते रहते हैं, नए नए कुछ लाते रहते हैं।
जी जी, वो चल रही है, बहस चल रही है।
तो अभी जैसे आपने कहा कि वो आसाम में वो जो वहाँ का चीफ मिनिस्टर है वो एक हाथ और आगे चल रहा है, हर बात में एक हाथ आगे चल रहा है। तो उसने वहाँ पर आसाम के कुछ फ्रीडम फाइटर्स जो अननोन थे उनको लेकर के आए हैं, और कि साहब वो यहाँ के वो छः सौ हाँ।
नहीं, यहाँ तक कहा गया है साहब, एक मिनट एक मिनट में कि अगर ऐसी चीज़ लागू नहीं हुई तो वो जो एक मर्डर हुआ है हाइनेस कट
वो अभी आफ्ताब का हाँ।
आफ्ताब वाला तो हर जगह ऐसे आफ्ताब पैदा हो जाएँगे।
हाँ उसने तो एक अजीब बात कह दी कि अगर इस तरह से नहीं होगा, अरे भाई कौन उनके ख़िलाफ़ एक्शन को रोक रहा है? हम तो खुद कहते हैं सब हर आदमी चाहेगा कि भाई जो जो इस तरह का हीनियस क्राइम करे उसके ख़िलाफ़ उसको सज़ा मिलनी चाहिए। इस और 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 किसने कभी ये कहा हो कि नहीं मिलनी चाहिए?
अभी तक तो मिल जाना चाहिए थी। हाँ हाँ।
तो हर चीज़ को लब जिहाद वो करके कर देते हैं। मैंने कहा ना कि तो मल्टी डायमेंशनल इश्यूज़ को उठाते रहते हैं ना। अब वो पूरा मीडिया पिछले दस दिन से इसी पे लगा हुआ है, जिस दिन से वो वाक़या पेश आया है कि जैसे मीडिया के पास कोई काम ही नहीं है, और कहाँ गया, कैसे आया, कौन सा छुरा था, किधर से आया, इसका ये टेस्ट होगा, अब टेस्ट के लिए जा रहा है और अब आ रहा है, मतलब कोई जैसे उनके पास इस तरह का कोई काम ही नहीं है उसको करने पर, और वो लव जिहाद जोड़ दिया।
जी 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 जी।
अच्छा सवाल ये पैदा होता है कि हिंदू मुसलमान से शादी कर रहा है, मुसलमान हिंदू से कर रहा है, हिंदू लड़कियाँ मुस्लिम लड़के से, मुस्लिम लड़कियाँ हिंदू लड़के से, ये सब मुस्तकिल चल रहा है।
चल रहा है, चल रहा है।
लेकिन ये कि अगर हिंदू लड़का कोई मुस्लिम लड़की से शादी करे तो कुछ नहीं, और उसको कोई नहीं कहेगा कि साहब ये धर्म युद्ध कर रहे हैं, मतलब कुछ कोई चीज़ तरह की चीज़ नहीं कहेंगे। लेकिन इसके लिए जो है अगर करेगा तो सब वो लव जिहाद है और फलां है और ढेका है। और मालूम उसने कहा कि वो तो आसाम के चीफ मिनिस्टर के ज़िमन में आपने बात कही थी ना, उसने कहा कि इसको नहीं रोका गया और नहीं किया गया तो पूरे हिंदुस्तान में हर जगह आफ्ताब पैदा हो गया, मतलब हिंदुस्तान में किसी कोई काम नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो <laughs> अब इस बीच में दसियों दिन से तो चक्कर चल रहा है, इनके कितने मर्डर और भी हुए होंगे, कितने रेप और भी हुए होंगे, गैंग रेप हुए, लेकिन कहीं कोई खबर नहीं। इसको पकड़ लिया है, इसी पे मुस्तकिल लगे हुए हैं आपने। तो हिस्ट्री की बात आप कर रहे थे, अब हिस्ट्री में वो आसाम का चीफ मिनिस्टर जो है वो एक हाथ मैंने कहा कि आगे हैं, तो उन्होंने वहाँ आसाम में वो एक प्रोग्राम कर रहे हैं। अच्छा मोदी जी का मामला ये और हिस्ट्री को लेकर के कि वहाँ पर इस तरह के फ्रीडम फाइटर्स थे और उन्होंने जो है मुग़लों को घुसने नहीं दिया, ठीक है लड़े होंगे उनको आप वो कीजिए, लेकिन कि आसाम के उसके लिए लड़े, मैं उसकी वो नहीं करता, लेकिन ये कि मुग़लों को, अरे भाई अकबर औरंगज़ेब तो आसाम क्या होता, बर्मा के बॉर्डर तक उसका मामला था, वो कब्जा उसने किया था।
हिस्ट्री को बर्मा मानसरोवर उसने छुड़ाई थी।
मानसरोवर इधर आकर के उसने मानसरोवर कहा कि खाली कर दीजिए वरना हम आपको अभी हम जीत लेंगे, हमला कर देंगे, तो चीन ने डर के मारे खाली कर दिया। मानसरोवर अपने हिंदू भाइयों के लिए उन्होंने खाली कराया था औरंगज़ेब ने।
जी जी।
तो हिस्ट्री को असल में क्या है, जब अच्छा अब वो जो असम की बात को लेकर के जो हिस्ट्री पढ़ाने की बताने की बात कर रहे हैं, तो उसमें एंगल जो पेश करते हैं, देखिए ख़ास बात क्या है कि लड़े हारे और जीते हिस्ट्री का पार्ट है, उसमें कोई मसला नहीं। मसला क्या है, इस तरह से बताते हैं कि मुग़ल, मुग़ल माने मुसलमान, मुसलमान और वहाँ के जो दूसरे वो फ्रीडम फाइटर्स उन्होंने वो ले आए हैं निकाल करके, तो उनको ले आए हैं।
हम्म
तो कहने का मतलब ये है कि उन्होंने गोया वहाँ की जो असम के जो हिंदूज थे उन्होंने मुसलमानों की ऐसी तैसी कर दी, मतलब एंगल ये पेश करते हैं। अरे भाई लड़े थे, वो फ्रीडम फाइटर थे, वो अपने यहाँ इनको नहीं आने देना चाहते थे, या उनका लोकल लेवल पर कोई राजपाट रहा होगा, जो भी रहा होगा, वो तो सारी बातें जब सामने आएंगी, अननोन सोल्जर्स हैं बकौल उनके, तो उसको ले आए भाई।
हम्म।
मगर उसका एंगल जो पेश करते हैं कि जैसे मालूम है कि उसमें हम आप भी गुनहगार हैं, औरंगज़ेब के साथ हम लोग भी फ़ौज में जा रहे थे और हमें भी उन्होंने रोक दिया और हम वहाँ हिंदुओं की नस्ल कुशी के लिए जा रहे थे। जो एंगल पेश करते हैं ना वो गलत है। देखिए क्या है कि हिस्ट्री को जब आप गलत ढंग से पढ़ाएंगे तो उसके गलत असरात मुरतब होते हैं।
होते हैं होते हैं।
औरंगज़ेब को अगर ढंग से पढ़ाएंगे, औरंगज़ेब से लोग नफ़रत क्यों करते हैं? क्योंकि हम जब पढ़ते थे तो हमारे यहाँ भी एक टीचर थे, वो ये पढ़ाते थे, जबकि उतना कम्युनल हेट्रेड उस तरह की नहीं थी जो अब इन्होंने पैदा कर दी है।
हाँ आज से चालीस साल पहले।
आम हालात में आम हालात में वो कहते थे कि और कि जब वो पढ़ाते थे कहीं लिखा हुआ नहीं था, मगर वो जब हिस्ट्री पढ़ाते थे तो कहते थे औरंगज़ेब इतना बड़ा कट्टर था कि वो सुबह को नाश्ता नहीं करता था जब तक वो इतने हिंदुओं को नहीं मरवा देता था कि उनके जनेऊ का वज़न जो है एक मन के बराबर हो।
हाँ ये
तो पहले वो बैठता था, हिंदुओं को मरवाता था, जनेऊ इकट्ठा करके तौलता था, तब नाश्ता करता था। ये बेसरो पैर की बातें, बेकार की बातें। लेकिन उस वक्त जो हम देखते थे कि जो हमारे हिंदू भाई थे, जो बच्चे थे हमारे हमारे कोलीग्स थे, वो हमसे जब बात करते थे तो मुनाफरत के अंदाज में बात करते थे कि भाई ये क्या हुआ। तो वो जो चीज़ें हैं, जब आप पढ़ाएंगे कि भाई ये राजपाट का झगड़ा था, इसमें कोई हिंदू मुसलमान नहीं था, तो जब आप ये बताएंगे कि औरंगज़ेब का सिपह सालार जो है वो राजा जय सिंह था और राजा जसवंत सिंह था, मतलब उस तरह के उसके सिपह सालार थे जो उसकी तरफ से लड़ते थे। और औरंगज़ेब ने जो है क्या कहते हैं इसी राजपाट के लिए अपने भाई दारा शिकोह का कत्ल करवाया उसने।
मुराद वगैरह सब।
उसका अच्छा मुराद, उसका भाई जो मिल करके उसके साथ दारा शिकोह को हराने के लिए उसके साथ लड़ा था मिल करके, उसको भी उसने मरवा डाला।
उसका उसने
उसने शुजा को मरवा डाला जिसका भाई था, उसने सुल्तान <laughs> उसका जो भाई था उसको जेल खाने में बंद कर दिया, वहाँ वो मर गया।
हम्म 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 हम्म
और तो और अपने बाप को कैद कर दिया और सात साल तक वो कैद रहा। और जब बाप ने कहा कि भाई बेटा कम से कम मुझसे कहो मिल तो ले, तो कहा कि हम नहीं जाएंगे मिलने के लिए, बाप के का मामला यह है, मुझे वहाँ बंद करवा देगा, और बाप से मिलने तक नहीं गया। तो जो आदमी ये अपने राजपाट के लिए ये कर सकता है वो कुछ भी कर सकता है। तो ये राजपाट के झगड़े थे, बादशाहों के झगड़े थे। अकबर की तरफ से लड़ने वाला राजा मान सिंह था, मगर राणा प्रताप की तरफ से लड़ने वाला हकीम सूर खां था।
जी।
ये, ये, ये लोगों के सामने बात आनी चाहिए।
नहीं, हिस्टोरिकल फैक्ट है तो।
ये औरंगज़ेब के तरफ से, औरंगज़ेब की तरफ से लड़ने वाला अगर राजा जयसिंह था तो शिवाजी की तरफ से लड़ने वाला इब्राहिम खां गार्दी था, जो नेवी चीफ था उसका।
जी। जी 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 जी
तो इस तरीके से उसने जो मुग़लों की फ़ौज बनाई थी, घुड़सवार फ़ौज, उसकी सारी मुग़लों ने पे मुश्तमिल थी शिवाजी की।
जी जी जी
तो शिवाजी अपनी सल्तनत कायम करना चाहता था, वो अपना इंडिपेंडेंट राज कायम करना चाहता था, और वो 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 पहाड़ी चूहा कहा जाता था, इसलिए कि इस तरह की जो लड़ाई है, छुपी हुई लड़ाई, गोरिल्ला वार, उसने ही उसका रास्ता दिखाया, तो उसी की ईजाद है।
जी। गुरिल्ला वार, गुरिल्ला वार उस, उस ईजाद उसी की।
तो ये सब बताइए कि भाई राजपाट के झगड़े थे, इसमें ना कोई हिंदू था, ना कोई मुसलमान था, ना कोई भाई था, ना भतीजा था, ना इसमें बाप था, ना बेटा था। तो उसका एक दूसरा असर मुरतब होता है। अब औरंगज़ेब ने जो ज़मीनें दी मंदिरों को, वो बताओ। औरंगज़ेब ने जो वजीफ़े मुकर्रर किए मंदिरों में उनके पुजारियों के लिए, उसको बताओ। तो फिर एक अच्छा मैसेज जाता है। इसी तरीके से हिस्ट्री को जब आप डिस्टार्ट करके गलत तरीके से पेश करेंगे तो उसका एक गलत मैसेज जाता है, उसका एक गलत पैगाम जाता है और लोगों के दिलों में नफ़रत पैदा होती है। तो हिस्ट्री जो है वो खुद बहुत ज़्यादा मुनाफ़रत फैलाने का काम कर रही है। अब हिस्ट्री को रीराइट करेंगे, रीराइट क्या करेंगे भाई आप? पूरी दुनिया में जो किताबें बिखरी हुई हैं, पूरी दुनिया की लाइब्रेरियों में जो किताबें पड़ी हुई हैं, कहाँ तक आप मिटाएंगे, कहाँ तक हिस्ट्री को रीराइट करेंगे? जो हिस्ट्री है वो है, आप ये कहने से थोड़ी हिस्ट्री बदल जाएगी। हिस्ट्री को सही मानों में लिखा जाना, वो अंग्रेज़ों ने थोड़ा मोड़ा गड़बड़ किया था, लेकिन ये तो बिल्कुल ही इस बात पे उतारू हैं, क्योंकि अंग्रेज़ तो मुनाफरत फैला के काम करना चाहते थे, मगर ये भी मुनाफरत फैला करके ही कि, अच्छा मुनाफरत हर तरह से फैला रहे हैं, हिस्ट्री के ज़रिए मुनाफरत फैलाने का काम करेंगे। <laughs> और यूनिफॉर्म सिविल कोड के भी आपने तस्करा कर किया, वो उन्होंने अमित शाह ने कहा हम लागू करेंगे, उसके अब सी ए का भी राग छेड़ा कल उसने, हमने देख रहे थे उन्होंने टाइम्स नाउ की तरफ से एक कॉन्क्लेव या जो भी था उनका प्रेस मीट इस तरह से ऑर्गेनाइज किया था उसने, तो उसमें भी इन्होंने उस सब राग छेड़ा।
जी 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 उसके हाँ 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 जी जी। हम्म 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 हम्म।
तो जितने इश्यूज हैं सब छेड़ रहे हैं, क्योंकि इलेक्शन सामने है, गुजरात के इलेक्शन, तो उसको पेश नज़र रख करके उसके बाद आने वाले इलेक्शन है ना।
अब तो हर हर दो महीने बाद इलेक्शन हो रहे हैं।
अच्छा modi अभी जो आसाम का तस्करा आपने किया था, modi जी के पास कोई काम तो है नहीं। modi जी ने प्राइम मिनिस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन को, उसके ऑफिस को इतना लो कर दिया है कि मैं क्या कहूँ, घटिया जुमले इस्तेमाल करते हैं, एक्शन में इस तरह से बात करते हैं जैसे नुक्कड़ का कोई लीडर बात करता है, एक्शन में बात करते हैं ना, हाथ ताली ठोक करके इस तरह से अल्फाज भी उस तरह के इस्तेमाल करते हैं।
हम्म हम्म।
अच्छा, हर जगह रेलवे रेल का उद्घाटन होगा तो भी पहुंच जाएंगे वहाँ। अब हिस्ट्री का उद्घाटन वहाँ वो नए ढंग से उसकी कॉन्फ्रेंस वगैरह जो हिस्टोरिकल उस फैक्ट्स को लेकर के वो कर रहे हैं अपने हिसाब से, उसमें जा रहे हैं तो कोई बड़ी बात नहीं।
जी जी।
वो तो यहाँ पर हर चीज़ का होता है, रेल का उद्घाटन करने पहुँच जाएंगे, इस पुल का उद्घाटन करने पहुँच जाएंगे, प्लेटफार्म का उद्घाटन पहुँच जाएंगे करने के लिए, हवाई जहाज़ का कोई अट्टी पट्टी होगी उसका उद्घाटन करने पहुँच जाएंगे, कोई हाईवे बन करके वो खुलेगा तो मालूम वहाँ पहुँच जाएंगे। वो पार्लियामेंट की बिल्डिंग अभी बन रही है, सेंट्रल विस्टा जो है उसका उद्घाटन कहीं नहीं नहीं अभी उसका जब होगा तो होगा ना बड़े पैमाने पर, उसका एक एक हिस्से का उद्घाटन कर रहे हैं।
अभी बन रही उसका उद्घाटन हो गया। उद्घाटन कर
वो सुभाष चंद्र मूर्ति, सुभाष चंद्र नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति के कहीं जा रही थी उसमें पहुंच गए, वो शेर का जो एम्बलम था उस पर उस करने पहुंच गए।
मूर्ति के उसका जी। <laughs> उसको उसको उद्घाटन कर डाला।
तो एक और कोई हाल वाल था उसके लिए मतलब तीन चार बार कर चुके हैं और मुझे लगता है अभी कितनी बार करेंगे, फिर जब बड़े पैमाने पर होगा तब करेंगे। अरे भाई कुछ तो प्राइम मिनिस्टर के अपने ऑफिस का ख्याल रखिए भाई, कुछ तो चुनाव प्रचार में जाकर के वर्कर की तरह प्रचार मत कीजिए, कुछ तो प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस का ख्याल रखिए। आपसे पहले भी प्राइम मिनिस्टर हुए हैं, एक बार दो बार कितनी बार हो गए, कभी जाते थे कभी जाई इस तरह के चुनाव में जाते नहीं थे, समझा आपने?
नहीं कोई कोई प्राइम मिनिस्टर इवन अटल बिहारी वाजपेयी नहीं जाते थे।
ये तो मुस्तकिल पचासों मीटिंग कर रहे हैं, पचासों मीटिंग कर रहे हैं जैसे कोई नुक्कड़ लीडर करता है।
अटल बिहारी वाजपेयी भी नहीं जाते। जी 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 जी।
प्राइम मिनिस्टर को चाहिए कि अपने ऑफिस की डिग्निटी को मेंटेन करें। मैं इतना ही कहूँगा, हिस्ट्री को सही ढंग से पढ़ाया जाए ताकि मुनाफरत का कारोबार ख़त्म हो। मगर कारोबार तो खुद करना चाहते हैं तो इनसे तो हम उम्मीद करते हैं नहीं। बहरहाल देखिए जैसा होगा देखा जाएगा, क्या होता है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जिस तरीके से देश में चल रहा है उसको आपने बड़े संक्षिप्त अंदाज में जो पेश किया है और जिस तरीके से हिस्ट्री से लेके पूरे माहौल को ख़राब किया जा रहा है उसको किया जाए, इससे सावधान रहना चाहिए, कोई भी करे सावधान रहना चाहिए और हमें आँख कान खोल कर काम करना चाहिए, वोट जो देना चाहिए आँख कान खोल कर वोट देना चाहिए।
यकीनन इसमें कोई दो राय नहीं।
इसी के साथ हम आपसे लेते विदा, अगले में फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त।
बहुत बहुत शुक्रिया निसार।